नमस्कार, मैं हूँ ज्योति। JYOTI KITCHEN में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज भी JYOTI KITCHEN में एक हेल्दी टेस्टी यूनिक तरीके से बनने वाला पाव भाजी से टेस्टी नाश्ता लेकर आई हूँ। इसे बनाना बहुत आसान है और खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है, जो छोटों से लेकर बड़ों तक बहुत पसंद आएगा। इसकी एक खास बात है, बिल्कुल कम तेल में बनता है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। चलिए शुरू करते हैं बनाना। एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे, जीरा डालेंगे, जीरे को अच्छी तरह तड़कने देंगे। हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट डालेंगे। इसका मैंने वीडियो डाला हुआ है, ये आप बनाकर रख सकते हैं, बहुत दिनों तक ये ख़राब नहीं होता। ज़रूर आप देखें। इसे अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। अदरक, लहसुन, हरी मिर्च डालने से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। दो तीन टमाटर को मैंने अच्छी तरह काट के रख दिया था। टमाटर डालने से बहुत बढ़िया स्वाद आता है। ये फ्रेंच बीन डालिए, फ्रेंच बीन डालने से बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा, ये ज़रूर डालें। चुकंदर डाला, इससे बहुत बढ़िया कलर भी आएगा और टेस्ट भी आएगा। मटर डालेंगे और भी आप इसमें वेजिटेबल डाल सकते हैं अपने इच्छा अनुसार, या आप जो भी पसंद न करते हो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे अच्छी तरह भून लेंगे। एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखें, आपको ज़रूर पसंद आएगा। फटाफट से बनकर तैयार होता है ये। आधा कप भुना हुआ मैंने दलिया डाल दिया है। हल्दी पाउडर डालेंगे आधा टीस्पून, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हींग पाउडर। हींग ज़रूर डालें, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। आधा कप मूंग की दाल छिलका वाली मैंने भिगो के रख दी थी, वो डाल देंगे, इससे और बढ़िया टेस्ट आएगा और हेल्दी नाश्ता बनेगा। तीन कप आप इसमें पानी डालें, नमक डालें स्वाद अनुसार, और ये पाव भाजी मसाला डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा, ये ज़रूर डालें। ये पाव भाजी मसाला वाला डालने से बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनता है और टेस्ट भी अलग ही आता है। दलिया तो आपने बहुत बार बनाया होगा, लेकिन इस बार ऐसा तरीके से बनाकर देखें। ये देखिए अच्छी तरह ये पक चुका है। ऊपर से हरा धनिया डालेंगे और नींबू का रस भी डालेंगे। ये देखिए बहुत ही पसंद आएगा और फटाफट से बनकर तैयार होता है। प्लीज़ रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर मेरे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। घंटी का बटन दबाना ना भूलें। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगती है ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। और भी रेसिपी और टिप्स मेरे चैनल पे आप देख सकते हैं। अब बोल में निकालेंगे और ऊपर से थोड़ा नींबू का रस निचोड़ देंगे, जिससे टेस्टी नाश्ता बनेगा। लीजिए बनकर तैयार हो गया हेल्दी टेस्टी नाश्ता। Thank you for watching.